एक नदी के किनारे एक जामुन का पेड़ था। उसी पेड़ पर बंटी नाम का एक बंदर रहता था। उस पेड़ पर बहुत ही मीठे मीठे जामुन लगते थे। एक दिन डोडो नाम का एक मगरमच्छ खाना तलाशते हुए उसी पेड़ के पास आया। पेड़ पर बैठे बंटी ने जब उसके वहां आने की वजह पूछी तो डोडो ने कहा कि वह कल से भूखा है और खाने की तलाश में यहाँ आ पहुंचा। बंटी ने डोडो को बताया कि इस पेड़ पर बहुत ही मीठे जामुन लगते हैं और उसने डोडो से पूछा कि अगर वह भी कुछ खाना चाहेगा। डोडो ने हामी भरी तो बंटी ने कुछ स्वादिष्ट जामुन डोडो को खिलाए। डोडो को जामुन बहुत पसंद आए। अब रोज डोडो मगरमच्छ जामुन खाने के लिए उसी पेड़ के नीचे आता और बंटी बंदर उसे खूब सारे मीठे व स्वादिष्ट जामुन खिलाता। उन दोनों में अब काफी अच्छी मित्रता हो गई थी। एक दिन डोडो ने सोचा कि उसे ये स्वादिष्ट जामुन अपनी पत्नी को भी खिलाने चाहिए। वह जामुन अपने साथ घर ले गया और कुछ जामुन अपनी पत्नी को भी खिलाए। ऐसे स्वादिष्ट जामुन खाने के बाद डोडो की पत्नी ने सोचा कि जो बंदर रोज ऐसे मीठे जामुन खाता है, उसका दिल भी कितना मीठा होगा। इसलिए उसने अपने पति से कहा कि उसे उस बंदर का दिल चाहिए। ये सुनते ही डोडो को विश्वास ही नहीं हुआ कि उसकी पत्नी ने उसे उसके सबसे प्रिय मित्र को मारकर उसका दिल खाने की बात की है। उसने अपने मित्र को मारने के लिए साफ मना कर दिया। ये सुनकर उसकी पत्नी रोने लगी। उसने बीमारी का बहाना बनाया और कहा कि अगर उसे उस बंदर का कलेजा नहीं मिलेगा, वह बीमारी से मर जाएगी। पत्नी की जिद से मजबूर हुए मगरमच्छ ने एक चाल चली। अगले दिन वह दोबारा उस जामुन के पेड़ के नीचे बंटी से मिलने गया। डोडो ने बंटी से कहा उसके दिए जामुन उसने अपनी बीवी को खिलाए और उसे वो बहुत पसंद आए, इसलिए उसकी पत्नी ने उसे खाने पर घर बुलाया है। ये सुनकर बंटी बहुत खुश हुआ और उसने निमंत्रण को स्वीकार किया। परंतु उसने डोडो से पूछा कि भला वो नदी को पार कैसे करेगा। इस पर डोडो ने एक उपाय सुझाया। उसने बंटी से कहा कि वह उसकी पीठ पर बैठ जाए और वह उसे सुरक्षित अपने घर ले जाएगा। बंटी ने अपने मित्र डोडो पर भरोसा किया और पेड़ से कूदकर उसकी पीठ पर सवार हो गया। जब वे नदी के बीचों बीच पहुंचे तो डोडो ने सोचा कि अब बंटी को सही बात बताने में कोई हानि नहीं है, क्योंकि अब बंटी नदी पार करके वापस तो जा नहीं सकता। अतः उसने बंटी के आगे भेद खोल दिया कि उसकी पत्नी उसका दिल खाना चाहती है। ये सुनकर बंटी का दिल टूट गया कि उसके मित्र ने उसके साथ धोखा किया, लेकिन उसने अपना धैर्य नहीं खोया। बंटी तपाक से बोला, ओह मेरे मित्र, तुमने यह बात मुझे पहले क्यों नहीं बताई? मैंने तो अपना दिल जामुन के पेड़ में संभाल कर रखा है। अब जल्दी से मुझे वापस नदी के किनारे ले चलो ताकि मैं अपना दिल लाकर अपनी भाभी को उपहार में देकर उन्हें खुश कर सकूं।
मूर्ख मगरमच्छ बंटी को जैसे ही नदी किनारे लेकर आया, बंटी ने जोर से जामुन के पेड़ पर छलांग लगाई और क्रोध में भरकर बोला, मैंने तुझ पर विश्वास किया परंतु तूने मेरे साथ विश्वासघात किया और मुझे धोखा दिया। वह आगे बोला, मूर्ख, दिल के बिना भी क्या कोई जिंदा रह सकता है? जा, आज से तेरी मेरी दोस्ती समाप्त। इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि अनजान से दोस्ती सोच समझकर करनी चाहिए और मुसीबत के क्षणों में धैर्य नहीं खोना चाहिए।